समंदर का बेहतरीन तोफा है उसका अपना प्योर नाच्वरल सॉल्टी फेवर जो हर सीफूड में अलग अलग दिगरीज तक होता है पर रौ सीफूड में सबसे ज़्यादा ग्लॉरियस होता है समंदर का अनडल्टरेटड टेस्ट मिलता है ओइस्टर्स, सस्चीमी और सिवीचे में तो कई सारे कल्चर्स में समंदर के सॉल्टी टैंग और अनकुक्ट फिश और क्रस्टेशन की नाच्रल स्वीटनेस को सेलिब्रेट किया जाता है वेलकम तो फूट सफारी वाटर जिसमें है प्योर क्लीन फ्लेवर रौ सी फूट का फूट सफारी वाटर के इस एपिसोड में होगा दे वर्ल्ड फॉइस्टर्स तभी लगता है पैसे वसूल हुए सशीमी और सुशी की एक जर्नी ये ते मेल्ट हो रही है ये बहुत प्योर है और ग्रेग मोलू की लाजवाब सामन की बे अल्टिमेट रौ सी फूट एक्सपिरिंस में से एक है सेवरिंग ओइस्टर्स ब्रूनी आइलेंड के पास के क्लियर कोल्ड वाटर्स में तिस्मानिया पैसिफिक ओइस्टर्स को फार्म किया जाता है डौन्त्रा कैस्ट्रा चानल का बहाव ग्रेट सदन ओशन के न्यूट्रेंट्स को मॉलस्क्स तक पहुँचाता है अस्ट्रेलिय एक डेट फ्लेट कॉंटिनेंट है क्योंकि यहां के सारे पहाद ढह चुके हैं और सारे मिनरल्स और न्यूट्रियंट्स ऐसे बड़े बड़े बेसिंस में आकर इकठा हो गए हैं और जब हम इने खाते हैं तो समझ लीजे की बस हिस्ट्री को खत्म कर रहे हैं वाह क्या सोच है स्कूल टीचर ली मैक्ट्विल ने पैसिफिक ओइस्टर्स को मार्केट में बेचने की लीज को 2016 में लिया था ये जपान के स्पेशल नेटिव हैं जो आस्ट्रेलिया और न्यूजिलेंड के वन आफ दे फेवरिट फार्म्ड ओइस्टर्स में से एक हैं तो बाकी जगे से इस ओइस्टर का फ्लेवर कैसे अलग है प्योरिटी की वज़ा से जब आप इसे खाते हैं और आखें बंद करते हैं तो इसकी फ्रेशनेस मिलती है ये गाने जैसा है कौन सा फूड आपके मूँ में गाने का फील देता है ये ओइस्टर्स ऐसी ही फील देते हैं आप पुई टीस करना चाहिए ली की वाइट सुजैन का कहना है कि इन्हें खाने का सबसे अच्छा तरीका है फ्रेशनी शाक्त बिना धुले नाचुरल सी वाटर के साथ इसे शलमी थोड़ा मूव कीजिए अरे लेमन नहीं डाला मैं नहीं डालती चलिए खाते हैं बहुती बढ़िया सॉल्टी टेस्ट है क्या इनसे प्यार बढ़ता है लड़कों को ये पसंद आता है तो मेरा भी फेवरिट बन गया सदर्न न्यू साउथ वेल्स में क्लाइड रिवर पर एक और ओइस्टर मिलता है जो है नेटिव सिद्नी रॉक ओइस्टर जो समंदर से आए अल्गी और फ्रेश वाटर दोनों से मिले न्यूट्रीन्स पर सवाइब करता है इस जगह को फार्मर स्टी फलेटी तो स्वीट स्पॉट कहते हैं हमारे एस्चुरी ओइस्टर में फ्रेश और सलाइन का मैजिकल मिक्स होना बड़ा ही दिल्चस्प है इससे ओइस्टर में सुईटनस आती है और अफकोर्स दो सिद्नी रॉक ओइस्टर स्पीशीज सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में ही मिलते हैं तो ये ओइस्टर स्पीशीज यहां की जान है स्टीव ने दुनिया भर में कॉर्पुरेट लेवल पर काम किया है ये पांच लैंगुजज बोलते हैं और टोक्यो में बैठे बैठे बाइ चांस उन्हें ओइस्टर फार्म की लीज मिल गई अपने टोक्यो आफिस में बैठे बैठे मुझे ओइस्टर फार्मिंग का मौका मिल गया था फिर मैंने ऑस्ट्रेलिया लॉट कर फिशिंग का सपना देखा और मुझे लगा कि ये अच्छा रहेगा ओइस्टर फार्मिंग का ट्रिडिशनल मैथर्ड रैक अन रेल्स हैं जैसे मिट्टी में रेल्वे लाइन को फसा दिया हमने यहां 2004 में फ्लोट करना शुरू किया सर्फिस पर फ्लोट करने से सूरच की गर्मी ज्यादा मिलती है जिससे प्लैंक्टन पैदा होते हैं इससे ऐल्गी को खाना मिलता है और ऐल्गी ही इसका राज है और आप देख सकते हैं कि इस तरह से यहां ग्रीन एल्गी आ जाती है इस तरह की तरह अच्छा तो यह आपको चाहिए जी हाँ यही चाहिए इसी से ज्यादा प्लैंक्टन पैदा होते हैं जो ओइस्टर के लिए खाना बनते हैं इसे खाते कैसे हैं फिल्टरिंग से फिल्टरिंग फिश की तरह है ओइस्टर्स रॉक के अंदर जिन्दा फिश होते हैं तो अगर हम इने मैल बन ले जाए और वहां फंक्शन कैंसल हो जाए तो हम इने वापस ला सकते हैं और इन्हें फिर से पानी में डाल सकते हैं जिन्दा रहते हैं जब तक शेल बंद होता है। जो की होती है यहां तक और अंदर क्या दिखाई दे रहा है। इसे भी किचन में ओइस्टर्स के लिए बेस्ट वेपन है। और सॉल्ट वॉटर से ब्रोकन चिप्स को या सैंड को ब्रश किया जा सकता है। इस तरह से तो अब हम एड़क्टर के बॉटम को काटेंगी। और लीजिए यह निकल गया। अब थोड़ा सा च्यू करने है। थोड़ा बहुत च्यू करें। अब थोड़ा सा आप इसको खाते हुए इसके टेस्ट के बारे में सोची। यह जैसे शेल में बन समंदर है। सॉल्टी है। और पर इसमें क्रीमीनेस है। और सी वाटर है। लगता है जैसे बड़े से ओशन सर्फ रोलर में कूद गये हों। है ना। मावलेस। और तभी तो आपका पैसा वसूल हो पाता है। है कि में। वाव। जैपनीज वर्ल्ड में रौ फिश और सी फूट को बाकी सारे कुजीन से बढ़कर पसंद किया जाता है। जैलिकेट सिंप्रिसिटी और समंदर का क्लीन प्योर टेस्ट सबसे जरूरी है। आप जो कुछ भी यूज करें उसकी रिस्पेक करें नाइफ से लेकर फिश तक। हम फैट कंटेंड को देखते हैं कि ये कैसे ट्रीट किया गया था। इसका ब्रेन स्पाइक्ड है, ये एकदम मर गई होगी बिना किसी स्ट्रेस के, इसलिए इसका फ्लेश इतना फ्रेश है। इस कॉंप्लिक्स दुनिया में एक शेफ जो परफेक्शन चाहता है, वो है चेज कोजिमा। उनके फादर सान फ्रांसिसको में एक मास्टर सुशी शेफ है। और चेज ने वर्ल्ड फेमस नोबू किचिन्स में आने से पहले उनके साथ ट्रेनिंग की थी। और फिर 2011 में सिद्नी में सो क्यों खोला। हर अलग काम के लिए हम इस्तमाल करते हैं एक अलग नाइफ। हम सर्फ एक साइड को शाप करते हैं तो आप्विसली ये सारे नाइफ राइट हैंड़ शेफ के लिए हैं। लॉंग ब्लेज की वज़ा से मोशन काफी अच्छा होता है। जब आप स्लाइस करें तो वन स्ट्रोक मोशन होना चाहिए। जब ये शाप नहीं होते तो आप फर्क देख सकते हैं। तब आप स्लाइस नहीं करते उसे तोड़ देते हैं। और टूना के हर हिस्से का अपना एक अलग नाम है, है न? जी हाँ, अकामी का मतलब रेड मीट, ये होता है लॉइन साइड। अगर ज़्यादा थिन स्लाइस किया तो मूँ में घुल जाएगा। ज्यादा थिक होने पर चुई हो जाएगा और मूँ में ज्यादा लगेगा। तो ये परफेक्ट साइस का होना चाहिए। अब होममेड सॉय सॉस, जिसे हम टूना बोन्स और बोनीटो फ्लेक्स के साथ सीजन करते हैं। इस फिश में एक ब्यूटिफल फैटिनेस है जो आपकी जीप पर मेल्ट हो जाती है। चुतोरो और ये होता है लीनर बैली। और फिर ओतोरो ये है बैली साइब, जो होता है एक्स्ट्रा फैटी और एक्स्ट्रा डिलिशस। और ये पीक पॉइंट होता है, कई Japanese के लिए, ये वाग्यू की तरह है, वाग्यू है ये, मैं इसमें यूज करता हूँ sushi rice, थोड़ी सी वसाबी, येस, और फिर इसे देता हूँ boat shape, इसका temperature, rice का texture, फिश का texture, ये सब साथ में बहुत ही अच्छे रखते हैं, मुह में जाते ही कर देते हैं, और इसे खाना है, एक बाइट में, एक बाइट में, क्या पॉफिक्ट मोमेंट है ये, Pacific के Ecuador, Peru और चिली से लेकर Pacific Islands तक कई सारे cultures best seasonal raw fish को use करके pure fresh salads बनाते हैं, और यहाँ इसके कई सारे variations और कई सारे नाम हैं, सीवीचे से लेकर ओका तक, फिजी में cured raw fish को कोकोंडा कहते हैं, और इसे बनाने के लिए ripe coconut चाहिए होता है, ताकि फिश की sweetness के लिए rich velvety cream को extract किया जा सके, कोकोंडा किसी भी seafood के साथ यूज किया जा सकता है, आज हम यूज करेंगे beautiful snapper के साथ, मैं Byron Bay में पला बढ़ा, तो मुझे याद है कि मैं Brunswick Heads जाता था और सीधे dog पर snapper खाता था, तो जब मैं Australia आता हूँ, मुझे इसे खाने में मज़ा आता है, तो अब हम लेते हैं fish, इसमें डालेंगे tomatoes, फिर डालेंगे ashalots, थोड़ी richness कम करने के लिए, कुछ तीखी chilies, और फिर थोड़े और flavor के लिए ये sweet chilies, ये कितना सुंदर है, है ना, बिल्कुल, अब इसमें हम डालेंगे coconut cream, तो ये तो काफी सारा coconut milk है, आपसलूटली, है ना, या, कुछ लोगों को सवीचे का नाम सुनकर जटका सा लगता है, और उन्हें वो एक soupy style, cold soup जैसा मिलता है, और फिर इसमें हम थोड़ा salt और थोड़ा lime juice आट करेंगे, तो fish में coconut milk पहले डालने से, और निम्बू बाद में डालने से fish cook नहीं होते, ऐसा ही है ना, अच्छा, बिल्कुल, हम वैसे भी इसे cook करना नहीं चाहते, क्योंकि fish पहले से ही असरिक है, मैं ऐसे कहूंगा एक seasoning, fusion cuisine काफी bold रही है, यहां की हर चीज की तरहां, जैसे यहां के लोग है, sense of humor है, वो बहुत ही bold रहा है, तो बहुत ही कमाल की बात है, एक ऐसी gentle dish को देखना, जो यहां से originate होई है, तो इसके बाद हम add करेंगे थोड़े leaves, coriander की, ताकि एक बहुत ही अच्छा facelift मिले इस dish को, और इसे एक बहुत ही अच्छा herbaceous twist भी मिलता है, कैसा लगा? यह तो बहुत ही fresh और delicious है, आपने sweetness add की? यह बहुत ही beautiful और harmonious dish है, और बहुत ही simple भी है साथ में, बहुत ही प्यारी dish. Australia में और internationally भी, one of the most respected chefs में से एक है, Tetsuya Wakoda. जिन्होंने अपने पूरी जिन्देगी exquisite seafood के साथ काम किया, Sydney और Singapore में इनके acclaimed restaurant है, पानी में मिली सारी अच्छी चीजों के लिए इनका dedication इनके menu में नज़र आता है, कम से कम इनकी one third dishes seafood based है, Tetsuya ने हमेशा से less popular fish को बहतरीन बनाया है, जो lesser known species हैं, और जिन्हें अकसर bycatch कहा जाता है, उनमें से एक fish है, blue और slimy macro, ये fish आपके दिल के काफी करीब है ना? हम इसी के साथ बढ़े हुए, अच्छा, breakfast में हम इस पर नमक लगा कर भाते थे, और फिर इसे फ्रिज में रखते थे और बस इसे grill करते थे, skin side up, बस grill किया हुआ, इस delicious, तो ये process बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि इसी से इसमें taste आता है, और ये थोड़ी dehydrate होती है, अब इसे normally आधे घंटे के लिए छोड़ देते हैं, इसके बाद लेंगे vinegar, rice vinegar, तो आप इसे vinegar में धोते हैं, तो vinegar से क्या होता है? pickled, ये kelp है? kelp, rice wine vinegar, बस impurity हटाने के लिए, ऐसे, ये है preserved lemon, थोड़ा सहलाद आएंगे बस, ये बहुत salty होता है, लेकिन काफी aromatic, इस तरह रख देंगे, अच्छा बताएं, kelp से fish में क्या होता है? kelp leaf, fish के excess moisture को absorb कर लेती है, और साथ ही kelp में उमामी होता है, तो वो taste fish में transfer हो जाता है, और फिर इसे फ्रिज में रख देते हैं, मैं दो तीन घंटे के लिए रखता हूँ, अच्छा, sliced fennel, थोड़ा सा salt, और pepper, और lemon, बस एक ही, olive oil, तो आपने देखा ये cured fish जैसी हो गई है, हाँ ये cured देख रहा है, अब इसे slice करेंगे, अच्छा, टेस्ट वाइस, ये जादा महेंगी फिश के मुकाबले कैसी है, देखिए, ठ्वीन तो ट्वीन है, पर मुझे इसका टेस्ट बहुत पसंद है, अब मैं इसके लिए एक ड्रेसिंग बनाऊंगा, ये जिंजर के साथ हमेशा बहुत अच्छा लगता है, और फिर थोड़े से एशलोट्स और चॉंप किया हुआ प्रिजर्व लेमन, अब बढ़िया, तो अब हम इसे तकरीबन पेंट करेंगे, उपर से डालेंगे नहीं, वरना evenly distribute नहीं होगा, और फिर, है ने ये कमाल की रेसिपे, जिसमें soy sauce, marine, olive oil, और preserved lemon यूज होता है, बहुत ही confused, एकदम देरी जिंदगी की तरह शाइब, ये विल्कुल आप की दिश है, ये हैं chives, आजकल आपको micro herbs, इसका फ्लेवर बहुत फ्रेश है, इसमें से फिशी फ्लेवर तो आ ही नहीं रहा, बस इसका texture फील हो रहा है, इसका टेस्ट सच मुझ में बहुत बढ़िया है, थाइंक यू सो मॉच, प्लेशर, ओ, डिलिशियस एंड क्लेवर, तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे इसकी स्पाइन से, इटालियन वर्ल्ट में raw fish के celebration को कहते हैं crudo, जिसका मतलब ही है raw, ये डिश व्यारी करती हैं कि आप शेहर के किस कोस्ट पर रहते हैं, उसी के हिसाब से fish की choice और seasoning बदलती है, शेफ गैब्रियले कहते हैं कि crudo इनके जिंदेगी का हिस्सा है, क्या बात है, ये देखें, हमारे पास एक खुबसूरत red emperor भी है, red emperor में ऐसी क्या खास बात है कि लोग इसे कच्चा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं, सारी deep sea water fishes को fish oil का higher content develop करना पड़ता है, खुद को protect करने के लिए cold temperature से, और मुझे इसका texture भी बहुत पसंद है, क्योंकि ये बहुत firm नहीं है, और जैसे कि आप देख सकती हैं कि इसे scale ना करने से, मैं इसकी oiliness को महसूस कर पा रहा हूं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा maintained है, बिना scaling और बिना washing के, आप जरूर चाहेंगे कि फिश की हर बाइट आप से कुछ कहे, आप चाहेंगे कि जब भी आप अपनी डिश में से कुछ उठाएं, तो आपके मुझे निकले वाओ, मैं हमेशा टेल से शुरू करता हूं, और इसे slice करते ही सीधे रख देता हूं प्लेट में, जब भी आप ऐसे सी प्रोड़क्ट के साथ काम करते हैं, और अगर आपको अपना काम अच्छा लगता है, तो आप खुश हो जाते हैं, आपको फिल होता है कि इसके कलर को देखें, और इस फिश के टेक्शर को देखें, ये बहुत शांदार है, तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, कि बैली साई का एक हिस्सा लेता हूँ, ताकि जब आप फिश खाएं, तो आपको मिले डिफरेंट टेक्स्चर, और मिले डिफरेंट फ्लेवर्स, जिने खाने के बाद आप आप, और हर बाइट में वाव, जिसकी हर बाइट में मज़ा आए, तो इसके साथ आप क्या क्या फ्लेवर्स डालते हैं, ओके, जैसा कि आप जानती हैं, मैं इटालियन हूँ, तो मैं सिट्रिस को यूज़ करने से खुद को रोप नहीं सकता, और यह अच्छी बात है, कि अभी हमारे पास है यह बढ़िया ब्लाड ओरेंज, और इसके साथ ही हमारे पास है ब्लाड ओरेंज का जूस, जिसे सीजन करना होगा सिसिलियन सॉल्ट से, और सिसिलियन एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव उयल से, ओ, इसका रंग कितना शाद़ार है, ब्लाड ओरेंज का जूस, और फिर ब्लाड ओरेंज के पीसिज, इन्हें रखेंगे सेग्मेंट में, देखिए यह है खुबसूरत सेलरी, मैं इसमें डालूँगा आइस वाटर, जिसे यह बहुत ही क्रॉंची और फिर्म हो जाएगा, यह बहुत सिंपल है, इसे ज्यादा नहीं डालना है, और हमारे पास है यह ब्यूटिफुल रेड वेंज सॉयल, इसमें थोड़ा सा सिट्रिसी आफ्टर टेस्ट और असिडिटी होती है, जो बहुत ही शानदार है, अब डिश के फिनिशिंग टच के लिए हम डालेंगे क्रैक पेपर, ला जवाब है, इसमें फ्रेशनेस और परसिस्टिंस दोनु का टेस्ट है, किसी भी मील को शुरू करने का खोबसुरत तरीक है, ये मील शुरू करने का सिर्फ खौबसूरत तरीक भी नहीं है, मिदल इस्ट में सबसे मश्यूर डिशिज में से एक है रॉव लाम्ब डिश जिसे कहते हैं कि बेने यह लाम्ब को ट्रिडिश्टल तरीके से माबल या स्टोन बेसिन में पाउंड किया जाता है जिससे जुरन कहते हैं इस मीट को क्राक्ट वीट या बर्गल के साथ मिक्स करके चिल्ट करते हैं ताकि इसका टेस्ट बना रहे और फिर इसे फ्रेश हर्ब और ब्रेड के साथ सर्फ करते हैं वर्ल्ड रिनाउंड शेफ ग्रेग मलू को लेबनेन की क्लासिक डिश्ज़ में एंडलेस इंस्पिरेशन मिली है वो नई टेस्ट्स एंड कॉंबिनेशन बनाते रहते हैं लेकिन मिडल इस्ट की हिस्ट्री और हेरिटेज का साथ नहीं छोड़ते ग्रेग का सामन किबे ने ये उनकी मेन्यूज पर हमेशा से मशूर रहा है और उसे इंटरनाशनल फेम भी मिला है इस सामन का वज़न चार किलो है जो कुछ लेबनीज फेमिलीज का पेड़ भरने के लिए काफी है अच्छा अगर दुखान वाले से लेते हैं तो मैं उससे कहूंगा कि सेंटल कट दे इसके नहटा कर और पिन बोर्ड भी पिन बोन्स को बाहर निकालना होगा ये डिश किसी भी नौसिखी के लिए काफी अच्छी है क्योंकि एंड में हमें से पीसना है तो ये अच्छी डिश है ट्रेनिंग के लिए है अब मैं इसको फ्रीजर में रख दूँगा ताकि ये अच्छी तरा से ठंडी हो जाए अब मुझे क्रैक्ड वीट को सोग करना है तो मैं इसमें पानी डालूँगा और चार-पांच मिनट के लिए छोड़ दूँगा अच्छा बस इतना ही ताकि ये पानी को अब्जर्व कर लें सैमुन के चिल हो जाने के बाद सबसे पहला स्टेप है आइस को इसमें डालना बहुत नहीं बस थोड़ी सी इससे फिश से निकलने वाले ओयल बाइंड हो जाते हैं और फिर उसके बाद डालेंगे एशेलोट्स यानि वाइट अनियन्स और थोड़ी सी चिली भी और स्पाइस थोड़ा सा सी सॉल्ट इसमें सॉल्ट बहुत ज्यादा लगता है तो मैं क्या करता हूँ इसे धीरे धीरे मिक्स करता हूँ अब इसे सोख होते हुए करीब पांच से साथ मिनट हो गए है तो अब इसका क्रंच खत्म हो गया है हमें बिल्कुल ऐसा ही चाहिए था अब हम एक टेबल स्पून की मदद से इसको इसमें डालेंगे और धिरे धिरे इसको इसमें मिक्स कर देंगे और बर्गु से इसे एक्स्ट्रा बॉड़ी मिलती है अब देखिए यह कितना अच्छा लग रहा है आपको इस डिश का आइडिया कैसे आया यह डिश मैंने बहुत पहले बनाई थी और शायद मैं किसी सूशी बार में गया था और अगले दिन जब मैं काम पर लॉड़ा त तो लैबनीज ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं तो सेंटर से शुरू करें और साइड्स को पूरी तरहा से राउंड करना है और प्रेट की शेप को फॉलो करना है इसे बराबर कर लेंगे इसे जितना हो सके उतना सिमेट्रिकल बनाना होता है तो यह ट्रडिश्टल तरीका है कि बिनाए को डेकोरेट करने का आपने बिल्कुल ठीका और पुतीना इससे होती है डिश कंप्लीट हम लेंगे सेच ब्रेड लिटिल स्कूब मेरे पास कोच वाइट अनियंस हैं जो आइस कोल्ड वाटर में सोख हो रहे थे जिससे इसका सुआद मीठा हो जाता है बिल्कुल ऐपल के तरह एपीस अपम्म помощ और अगर आप में मत है तोर सा एकस्ट वर्जईन ओलिव ओय डिपो और करीजेए कह यह शूद्ध वाग्या कांबिनेशन है इत मैल्स ओन्या टांग फैंक्यों मैं फ्रीरेंड थैंक्यों थैंक्यों रिमाझ्थ झाल झाल